अम्ल और क्षार में अंतर एक ट्रिक से, अम्ल के गुण भी हो जाएँगे, क्षार के गुण भी हो जाएँगे और अंतर भी हो जाएगा एक ट्रिक से, और साथ ही ढेर सारे ऑब्जेक्टिव्स भी प्रिपेयर हो जाएँगे। क्या है ट्रिक? ट्रिक है अनिल पी खट्टा जल है, अनिल पी खट्टा जल है, तो अनिल पी ले खट्टा जल है, मतलब अनिल पी खट्टा जल है। अब देखिए इससे क्या होगा, अनिल से हो जाएगा अम्ल नीले लिटमस को क्या कर देता है, लाल कर देता है, तो अनिल हो गया है अम्ल नीले लिटमस को लाल कर देता है। अब पी से देखिएगा क्या बनेगा, पी से बनेगा पीएच मान, तो अम्ल का जो पीएच मान है वो सात से कम होता है, तो अनिल पी, अनिल अम्ल नीले को लाल, पी से पीएच, पीएच मान सात से कम, खट्टा अम्ल का स्वाद, तो खट्टा स्वाद, तो अनिल पी खट्टा, तो अनिल पी खट्टा। देखिए अनिल अम्ल नीले को लाल कर देता है, पी, पीएच मान सात से कम, खट्टा स्वाद, और जल है मतलब जल में है मतलब एच, तो जल में एच प्लस आयन देते हैं, तो ये अम्ल के बारे में हो गया अनिल पी खट्टा जल है। देखिए अनिल अम्ल नीले को लाल कर देता है, पी पीएच मान सात से कम, खट्टा मतलब खट्टा स्वाद, और जल है मतलब जल में एच प्लस आयन देते हैं। और ये इसका आप क्षार में बिल्कुल विपरीत करते जाइएगा, आप कोई दिक्कत नहीं। क्षार लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, इनका पीएच मान सात से अधिक होता है, इनका स्वाद जो है वो कड़वा होता है, और ये जल में ओ एच माइनस आयन देते हैं। तो इस तरीके से हम एक ट्रिक के द्वारा बहुत सारे अम्ल और क्षार के हम बहुत सारे गुणों का तो अध्ययन करते हैं, अंतर भी कर लेंगे और बहुत सारे ऑब्जेक्टिव्स भी हो जाएँगे। धन्यवाद।